बाईस तेईस साल का लड़का था, वो बड़ा चुलबुला था। मैं उस समय ना एकदम से शॉक हो गया कि I was 96 KG. तो कुछ सेकंड के लिए तो मेरे दिमाग में एकदम से अंधेरा छा गया और वो बात मेरे को पिंच कर गई कि यार एक स्टेज पर किसी ने मुझे आके Challenge कर दिया, आपको लाइफ में बहुत सारी इंजरी होने वाली है। शुरुआत में ना कभी भी एकदम से आपको रिजल्ट नहीं मिलते। अब यहाँ से मेरी कॉन्शियसनेस और ज़्यादा बढ़ गई। पहला ही पुशअप मैंने लगाया तो बॉडी वेट इतना था कि मैं उसको लेकर ऊपर ही नहीं आ पाया। हालांकि सोचो कि एक हाथी सुकड़ के कभी भी चूहा नहीं बन सकता कि यार इस मोटे को देख, ये six pack abs की बात कर रहा है। अरे माहेश्वरी जी क्या कर रहे हो, यो माहेश्वरी जी में जोश तगड़ा है, पर अगले साल में भी इन्हें six pack ऐब बना लिए ना, तो जो तू कहेगा वो पार्टी में दूंगा। फ्रेंड्स, यहाँ तीन बातें बहुत इंपॉर्टेंट जो आपको समझनी है कि आपकी लाइफ में कोई भी एक ऐसा इंसिडेंट आपको एक लाइफ का नया टर्निंग पॉइंट दे सकता है। और अब प्रॉब्लम शुरू हुई यहाँ से। दोस्तों, आज मैं आपको अपनी लाइफ के एक ऐसे इंसिडेंट के बारे में बता रहा हूँ जिसने मेरी लाइफ को बदल के रख दिया। प्रोग्रेस की चाहत में ना हम कई बार इतना इन्वॉल्व हो जाते हैं, इतना गहराई में डूब जाते हैं कि हमें पता ही नहीं होता कि हमारे लाइफ में हमारे साथ क्या हो रहा है। और लगातार मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम कभी दिल्ली, कभी मुंबई, कभी बैंगलोर, कभी हैदराबाद, चेन्नई, लगातार मेरा शेड्यूल था कि यहाँ से फ़्लाइट लो यहाँ पहुँचो, यहाँ से फ़्लाइट लो यहाँ पहुँचो, लगातार ट्रेनिंग प्रोग्राम चलते जा रहे थे। तो अपनी fitness के ऊपर मेरा कोई ध्यान नहीं था, मतलब सब कुछ ठीक चलता जा रहा था। मुझे कभी अपना गोल ही नहीं बनाया कि मुझे अपनी fitness में अपने आप को ट्रांसफॉर्म करना है। तो एक बार मेरा ट्रेनिंग प्रोग्राम एक कंपनी में हुआ, वो सेल्स को लेकर मेरा प्रोग्राम था। और जब मैं सेल्स की ट्रेनिंग दे रहा था तो उस ट्रेनिंग में बहुत सारे यंगस्टर्स भी थे। तो एक बाईस तेईस साल का लड़का था, वो बड़ा चुलबुला था वहाँ पर। उसने मतलब कहा कि सर मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ। मैंने कहा हाँ पूछिए। माइक उसको दिया। उसने ऑन the stage मुझसे क्वेश्चन किया कि सर आप, आपको पता है हमारी कंपनी के प्रोडक्ट्स क्या हैं? मैंने कहा हाँ मुझे पता है आपकी कंपनी के fitness के प्रोडक्ट्स हैं, और आप हमें क्या ट्रेनिंग देने आए हैं? मैंने कहा मैं आपको सेल्स की ट्रेनिंग देने आया हूँ। तो उन्होंने कहा सेल्स की ट्रेनिंग आप देने आए हैं, आप हमें बूस्ट करने आए हैं कि हम सेल ऐसे बढ़ाएं, ये करें, ऐसा करें, ऐसा करें तो सेल बढ़ेगी। हमारे बहुत सारे जो सेल्समैन है ना, वो खुद ही फिट नहीं है, तो कई बार जो उनके क्लाइंट्स होते हैं वो उनको बोल देते हैं कि यार आप क्यों नहीं खाते अपने कंपनी के प्रोडक्ट। तो मैंने कहा हाँ ये बिल्कुल ठीक बात है। तो उन्होंने कहा सर आप भी तो हमारी कंपनी में सेल्स की ट्रेनिंग दे रहे हैं, आपको पता है आपका वेट कितना है? देखिए मैं उस समय ना एकदम से शॉक हो गया कि यार मतलब कोई ऑन the stage मुझसे कैसा क्वेश्चन पूछ रहा है, जबकि मैं यहाँ पास कोई fitness की ट्रेनिंग देने नहीं आया, मैं सेल्स की ट्रेनिंग देने आया हूँ। तो उस बच्चे ने कहा कि ठीक है सर एक मिनट, एक मिनट रुकिए। वो भाग के स्टेज पर आया, एक वेट मशीन लाया, उसने वेट मशीन रखी और कहा सर आप अपना वेट चेक कीजिए। तो मैंने कहा भाई ठीक है कर लेते हैं। मैं जैसे ही वेट मशीन पर चढ़ा, I got shocked, I was 96 KG। उसने कहा सर छियानवे किलो आपका वजन है, आप हमें बता रहे हैं कि एक साल में सेल्स को ऐसे बढ़ाएं। मैं आपसे पूछता हूं क्या आप एक साल में आप अपना वेट कम कर सकते हैं? तो कुछ सेकंड के लिए तो मेरे दिमाग में एकदम से अंधेरा छा गया और मुझे लगा यार ये क्या, मतलब मैं किसी को बूस्ट करने आया हूँ, वो खुद उल्टा मुझे Challenge कर रहे हैं। तो I said yes कि मैं अपने लाइफ में जो भी चीज़ डिसाइड कर लूँ ना वो मैं हासिल कर सकता हूँ। और मैं एक किलो क्या, मैं उतना वेट रिड्यूस कर सकता हूँ जहाँ पर कोई एक बंदा एक बॉडी बिल्डर की तरह से अपने आप को रिप्रेजेंट कर सके।
और मैंने कहा कि आज से ठीक एक साल बाद जब मैं आपकी कंपनी में आऊँगा तो I will be fit and fine. और वो बात मेरे को पिंच कर गई कि यार एक स्टेज पर किसी ने मुझे आके Challenge कर दिया और वो Challenge मैंने एक्सेप्ट भी कर लिया और मुझे वो चीज़ हासिल करनी है। अब प्रॉब्लम शुरू हुई यहाँ से। और वो प्रॉब्लम क्या थी? जब मैंने एक्सरसाइज करने का मन बनाया ना और अर्ली मॉर्निंग में उठा पहले दिन, तो पहले ही दिन में मैंने बहुत ज़्यादा एक तरह से वॉक कर ली। और जब बहुत ज़्यादा वॉक कर ली तो मेरे मतलब एक तरह से पैर सूज गए, मेरे घुटने दर्द होने लगे, मेरी कमर में दर्द हो गया, हल्का हल्का मुझे फीवर आ गया। मैं डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने मुझे कहा कि maheshwari जी आप ने बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर लिया। मैंने कहा नहीं, मैंने बहुत ज़्यादा नहीं की, मैं तो सिर्फ 100-200 मीटर चला हूँ। उसने कहा आप अपनी बॉडी का वेट देखिए, आप अपनी एज देखिए, उसी हिसाब से आप वर्कआउट कीजिए। ऐसा ना हो कि आपकी कोई बोन में कोई प्रॉब्लम आ जाए या आपका कोई मसल टीयर हो जाए या और कोई प्रॉब्लम आ जाए। तो मुझे लगा कि यार मतलब अब मैं क्या इस ऐसी एज पर आ गया हूँ जहाँ पर लाइफ को ट्रांसफॉर्म नहीं किया सकता। एंड I decided कि I will transform my self. और फिर 2-3 दिन का मैंने मतलब रिलैक्स किया, दवाइयाँ ली और उसके बाद मैंने एक्सरसाइज करना शुरू किया। जब मैं वॉक पर जाता था तो शुरुआत में 10 मीटर, 20 मीटर, 50 मीटर तक मैं चल पाता था। धीरे धीरे स्टेमिना बिल्डअप होने लगा, क्योंकि देखिए जब आप रोज़ाना निरंतर एक चीज़ का प्रयास करते हैं ना तो उसमें आपको बहुत सारी महारत हासिल हो जाती है, आपकी बॉडी अडॉप्ट कर लेती है। और मैंने फिर एक्सरसाइज अपना शेड्यूल बढ़ाना शुरू किया और आपको लाइफ में बहुत सारी इंजरी होने वाली हैं। शुरुआत में ना कभी भी एकदम से आपको रिजल्ट नहीं मिलते, और मेरे साथ भी ये हो रहा था, मैं वॉक करता जा रहा था लेकिन कोई रिजल्ट नहीं आ रहा था। 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, लेकिन मैंने ये सोच लिया था कि मैं रेगुलर रहूँगा चाहे रिजल्ट मिले या ना मिले। और फाइनली 2 से 3 महीने बाद जब मैंने बॉडी वेट चेक किया तो मेरा बॉडी वेट 4 के जी रिड्यूस हो गया। अब यहाँ से मेरी कॉन्शियसनेस और ज़्यादा बढ़ गई। मुझे लगा रिजल्ट तो आ रहा है, लेकिन अगर थोड़ा सा और स्मार्टली हम प्ले करें तो शायद अच्छा रिजल्ट आ सकता है। मैंने एक जिम कोच से बात की, अपनी डाइट के बारे में बात की, सब चीज़ों को समझा। उसने as per age, as per body structure, fat percentage सारी चीज़ें चेक की और मेरे को एक अच्छी सी डाइट लिख कर दी और कहा कि आप एक्सरसाइज करो। और जिम में जब एक्सरसाइज करने के लिए फर्स्ट डे मैं गया तो मेरे कोच ने मुझे कहा कि पुशअप लगाओ। तो I was thinking, क्योंकि जब स्कूल कॉलेज में थे तब तो कंपटीशन में 20, 30, 40, 50 पुशअप लगाए थे, तो मैंने पुशअप लगाना शुरू किया। पहला ही पुशअप मैंने लगाया तो बॉडी वेट इतना था कि मैं उसको लेकर ऊपर ही नहीं आ पाया। Then I got shocked कि now I have to change my life. और फिर मैंने रेगुलर प्रैक्टिस करना शुरू किया, पुशअप लगाना शुरू किया। पहले शुरुआत में 2, 4, 5 लग पाते थे, फिर 8, 10 तक पहुंचा, 15, 20 तक पहुंचा, 25 के सेट तक पहुंचा। मेरा कहने का मतलब ये है कि लाइफ में जब आप चीज़ों को ट्राई करते रहते हैं ना, निरंतर प्रयास करते रहते हैं, तो वो प्रयास आपको धीरे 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 सफल हो रहा कर रहा होता है, लेकिन कई बार रिजल्ट आपको तुरंत नहीं मिलता। और फिर मेरा बॉडी वेट तेज़ी से घटने लगा क्योंकि मैंने डाइट को मेंटेन करना शुरू कर दिया, मैंने अपने पॉजिटिव माइंडसेट के साथ कॉन्शियसनेस बढ़ा ली कि नहीं मुझे अपने आप को फिट करना है।
और एक दिन ऐसे ही मैं शीशे के सामने खड़ा होकर अपने बारे में देख रहा था। हालांकि सोचो कि एक हाथी सुकड़ के कभी भी चूहा नहीं बन सकता, है ना। <laughs> तो मेरे साथ भी यही था, मैं शीशे के सामने खड़ा हुआ था और अंदर से ना विजुलाइज कर रहा था। कई बार जब आप विजुलाइज करते हैं और उसमें खो जाते हैं ना, तो आप वो बातें बोल रहे होते हैं लेकिन आपको पता नहीं चल रहा कि आप वो बोल रहे होते हैं। तो मैं ऐसे, मतलब पेट था मेरा 46 इंचज़ की कमर थी, वो 42 के आसपास आ गई। तो मैं बोल रहा था कि six pack abs, six pack abs ऐसे करके, मतलब जैसे आप बॉडी बिल्डर्स को देखते हैं, आप इतने अच्छे अच्छे पोस्टर्स देखते हैं, उनसे इंस्पायर होते हैं, तो आपके मन के भी विचार होते हैं। तो ऐसे ही मेरे मन में एक विचार आया कि यार six pack abs बनाने हैं। तो वहीं पास में ना दो लड़के दो लड़के खड़े हुए थे, उन्होंने मेरी बात सुन ली और वो हंसने लगे कि यार इस मोटे को देख, ये six pack abs की बात कर रहा है। तो उनमें से एक जाट था, वो जाट मेरे पास आया, बोला रहा maheshwari जी क्या कर रहे हो? मैंने कहा नहीं कुछ नहीं यार, वो एक्सरसाइज कर रहा हूँ, थोड़ा बहुत वेट कम हो गया है। कह रहा मैंने सुना आप यूँ कह रहे हो वही six pack ऐब बनानी है। तो वो जाट बड़ी तेज़ी से हंसा, दूसरे दोस्त के हाथ मार के बोला भाई एक बात है, यो maheshwari जी में जोश तो घना है, पर अगले साल में भी इन्हें six pack ऐब बना लिए ना, तो जो तू कहेगा वो पार्टी में दूंगा। मैंने कहा वो तो आप पार्टी उसको जब देंगे जब देंगे, पर मैं आपको Challenge करता हूँ कि मैं 18 अप्रैल 2018 से पहले, मतलब लगभग एटी फाइव नाइन्टी डेज़ का Challenge था ये, मैंने कहा मैं six pack abs बनाऊंगा। और फिर मैं उस, मैंने मैंने उस जर्नी में जो भी मेरे को नॉलेज चाहिए थी, मैंने बुक्स पढ़ी, मैंने बहुत सारे कोचेस से मिला, ट्रेनर से मिला, डाइट शेड्यूल बनाया, रूटीन एक्सरसाइज चेंज की, सब कुछ करते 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 18 अप्रैल 2018 को मैंने six pack abs अचीव किया। फ्रेंड्स, बात ये नहीं है कि मैंने six pack अचीव किया, बहुत सारे लोग होते हैं जो लाइफ में अपना six pack ऐब की जर्नी को अचीव करते हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब मैंने शुरू किया था तो मेरा बॉडी वेट 96 केजी था और मेरे लिए एक बहुत बड़ा Challenge था कि मुझे एक साल में केवल ट्रांसफॉर्म होना है, और यहाँ तो Challenge six pack abs की बात आ गई। और इंपॉर्टेंट क्या है, मेरा बॉडी का जो मेरा वेस्ट साइज था वो 47 इंचेस था, 46 47 इंचेस था, मैं उसको रिड्यूस करके 29 इंचेस तक लेकर आया। फ्रेंड्स, यहाँ तीन बातें बहुत इंपॉर्टेंट जो आपको समझनी है। किसी भी चीज़ को अगर आप लाइफ में शिद्दत से चाहते हैं ना, तो उसको चाहने पाने की जो चाहत होती है वही आपको एक मजबूत विल देती है। और जब किसी चीज़ को पाने की एक बार मजबूत विल बन जाती है ना, तो उसको हासिल करने के लिए जितनी भी स्किल्स चाहिए उस पर आप निरंतर काम करते हैं। और मैंने भी यही किया। मेरे पास केवल एक मजबूत विल थी कि मुझे वेट लॉस करना है, मुझे six pack abs बनाने हैं, लेकिन मेरे पास स्किल नहीं थी। अगर मजबूत विल है तो स्किल को डेवलप किया जा सकता है, और जब आप स्किल डेवलप कर लेते हैं तो उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है स्ट्रेटेजी, रणनीति। और एक रणनीति से आपको रिजल्ट नहीं मिलता ना, आप लगातार रणनीति चेंज करते हैं, एक ना एक दिन आपके हाथ में वो रणनीति आती है जो आपको उस बुलंदी तक पहुंचाती है जिस पर आप पहुंचना चाहते हैं। और फाइनली मैंने सिक्स पैक अचीव किया, मैंने अपनी लाइफ का वो टारगेट कंप्लीट किया, और वहाँ से मेरी लाइफ एक तरह से ट्रांसफॉर्म हो गई। क्योंकि जिस एज पर मैं पहुँच रहा था उस एज पर बहुत सारी एज बेस्ड प्रॉब्लम्स आना शुरू होने वाली थी, जैसे हाई बीपी है, लो बीपी है, या शुगर है, या आ, मतलब बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम है जैसे जॉइंट पेन है, तो ये प्रॉब्लम्स आने वाली थी। और डॉक्टर ने कहा कि अब आपकी केवल बॉडी ट्रांसफॉर्म नहीं हुई है, आपने एज ट्रांसफॉर्मेशन भी किया है। तो फ्रेंड्स, ये बात जो मैंने आज आपको बताई है ना, वो इसलिए बताई है, इसलिए मैंने शेयर की है, क्योंकि जब मैं ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में जाता हूँ ना, जहाँ मेरे रिपीटेडली रेगुलर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं, वो लोग मेरी ट्रांसफॉर्मेशन को देखते हैं और बहुत बार पूछते हैं कि सर आपने कैसे किया, क्या किया, इसके पीछे कारण क्या था। तो आज वो सीक्रेट मैंने आपको बताया है कि आपकी लाइफ में कोई भी एक ऐसा इंसिडेंट आपको एक लाइफ का नया टर्निंग पॉइंट दे सकता है, और मेरी लाइफ में वो टर्निंग पॉइंट था जब मुझे किसी ने चैलेंज किया। तो अगर कोई चैलेंज करता है ना, उसको एक्सेप्ट करो और पूरी शिद्दत से उस चीज़ को पाने की चाहत में अपने आप को झोंक दो, आप हर चीज़ हासिल कर पाएंगे। मैं तो केवल यही कहूँगा, विज़न बनाएं, उस विज़न में, उस विज़न को पाने के लिए निरंतर प्रयास करें, सफलता आपके कदम चूमेगी। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।